Hello दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि अगर आपके फ़ोन में भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे होंगे, देख रहे होंगे sim failed का एक ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, और इसका आगे कुछ प्रोसेस ही नहीं हो रहा है। जैसे कि आप इसको फ़ोन को ओपन कीजिएगा ऐसा प्रॉब्लम आएगा। अगर आपके फ़ोन में भी या तो छोटा फ़ोन है तो इसमें ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या करना होगा, तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करते हैं। तो दोस्तों जब मेरे साथ ऐसा प्रॉब्लम हुआ तो मैंने क्या क्या किया मैं बारी बारी से आपको बताऊँगा, वैसे आपको समझ आ जाएगा कि आपको भी सेम प्रोसेस करना है, आपको भी यही करना है। अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो बाद में क्या करना होगा, तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने क्या किया, तो जब ऐसा प्रॉब्लम आया तो सबसे पहले तो मोबाइल को देखा। तो मोबाइल को देखने के बाद इसमें sim failed था और उसके जो बगल में sos यानी कि सोस लिखा हुआ था, ठीक है। तो उस पर जब क्लिक किया तो इमरजेंसी कॉल देखिए ऐसे क्लिक किया तो इस पर इमरजेंसी कॉल का आ गया। इमरजेंसी कॉल पे जाइएगा तो सिर्फ कॉल होगा, यानी कि यहाँ पे कोई कोड का तो प्रॉब्लम नहीं है, कोई कोड नहीं डालना है। तो दूसरा प्रॉब्लम ये हो गया कि कोड नहीं डालना है तो अब इसको करना क्या होगा। तो मैंने गया गूगल पे और गूगल पे sim failed का प्रॉब्लम को देखा कि आखिर इसको सॉल्व कैसे किया जाए। तो जब ऐसा जब वहाँ पे सर्च किया तो वहाँ पे लिखा गया था कि जैसे सिम को निकालिए, सिम को निकालने के बाद जो उसका स्लॉट है उसको साफ़ कीजिए, सिम को साफ़ कीजिए, फिर से उसको डालिए मोबाइल में और उसके बाद ओपन करके देखिए। तो वैसे किए तो वैसे भी नहीं हुआ, फिर से वही प्रॉब्लम आ गया, ठीक है। दूसरा बार फिर से उसको जैसे जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास दो फ़ोन है, तो मैंने इस फ़ोन का जो सिम है इस फ़ोन में लगा दिया और इस फ़ोन का जो सिम है इस फ़ोन में लगा दिया। तो ऐसे मुझे ये चीज़ का पता चल गया। तो ये वाला जो सिम इसमें जब लगाया तो इसमें जो सिम लगाया वो ओपन हो रहा था, पूरा चीज़ कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा था, इसमें ओपन हो गया, अच्छे से ओपन हो गया, ठीक है। लेकिन जब ये सिम को जब इसमें डालें, ठीक है, जब दूसरे फ़ोन में डालें जिस इसमें प्रॉब्लम था तो इसको इसमें डालें तो इसमें आ गया, जैसे सिम तो ओपन हो गया, ठीक है, मोबाइल ओपन हो गया। मोबाइल ओपन होने के बाद जो प्रोसेस आया उसमें लिखे हुआ था इमरजेंसी कॉल। तो जब इमरजेंसी कॉल लिखा तो आप तो यहाँ से इमरजेंसी कॉल लिख रहा था, उसको तब भी सर्च कर रहे थे कि आखिर इसको नेटवर्क आ जाए, तो नेटवर्क नहीं आ रहा था। तो फिर फिर तो फिर इसके बाद क्या किया, तो इसके बाद मैंने कस्टमर केयर को कॉल किया। ये जो सिम था वो था airtel का, ठीक है, तो airtel कस्टमर केयर को ही कॉल किया। आप भी airtel कस्टमर केयर को भी कॉल कीजिएगा अगर ये सब करने के बाद अगर ठीक नहीं हो रहा है तो। तो जब airtel कस्टमर केयर को जब मैंने कॉल किया तो वहाँ पे क्या बोला गया, तो आप सुनिएगा, मैं सुना दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ। तो वहाँ पे जब मैंने फ़ोन किया तो वो भी वही बोले कि सबसे पहले तो जो मोबाइल को खोलिए, मोबाइल को खोलने के बाद जो स्लॉट होता है या सिम होता है वो सबको साफ़ कीजिए, फिर से मोबाइल में इंटर कीजिए, सबको मोबाइल में इंसर्ट कीजिए, सबको अच्छे से लगा दीजिए, उसके बाद देखिए ओपन करके हो जाना चाहिए। तो मैंने वो सब किया, तो मैंने उनको बता दिया कि मैंने ये सब पहले ही कर चुका हूँ। तो उसके बाद वो क्या बोले, तो चलिए दोस्तों मैं बता देता हूँ। तो उसके बाद यही बोले कि अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आपको जाना पड़ेगा रिटेलर के पास, ठीक है, जिसके नाम से सिम है उसी को वहाँ पे जाना पड़ेगा रिटेलर के पास अपना डॉक्यूमेंट लेकर, और यही नंबर से दूसरा सिम को ओपन करवा ले, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है मोबाइल का जो सिम है, सिम यानी जो वो है एक्सपायर हो गया होगा या एक्सपायर नहीं हुआ होगा, तो जो उसका स्लॉट सिम का जो ऊपर वाला जो परत होता है वो है सो ख़राब हो गया होगा। तो इसलिए आप वही नंबर से दूसरा सिम को निकलवा लीजिए और जो प्रॉब्लम है वो सब खत्म हो जाएगा। और उसके बाद फोर्टी नाइन का रिचार्ज करवा लीजिएगा ठीक है, 49 का रिचार्ज करवा लीजिएगा, उसके बाद प्लान एक्टिवेट होगा। 24 घंटा के अंदर में आपका, यानी 24 घंटा तक आपका जो मैसेज होता है वो बंद रहेगा, क्योंकि आपके सिक्योरिटी के लिए। तो दोस्तों मैं जो बात किया हूँ, जो मैं मेरे पास रिकॉर्डिंग है वो मैं आपको सुना देता हूँ, क्योंकि आपको ये बात पे विश्वास हो जाए। और उसके बाद भी अगर ऐसा प्रॉब्लम अगर आपके पास आ रहा है तो आप भी सेम प्रोसेस यही करें जो मैंने शुरू से लास्ट तक बताया हूँ, ताकि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। तो दोस्तों चलिए मैं रिकॉर्डिंग आपको सुना देता हूँ, आप रिकॉर्डिंग को सुन लीजिए।
नमस्कार airtel से शारदा।
मैम बोल रहे हैं मेरे पास एक नंबर है, उसमें sim failed लिख रहा है, क्या है?
ऐसे सर इसके लिए क्षमा चाहूँगी। नंबर कौन सा है सर आपका?
नंबर लिखे है nine two
जी nine two
six four one eight.
one eight. Number बताने के लिए धन्यवाद। ऐसे सर इसके लिए क्षमा चाहूँगी, कुछ सेटिंग कंफर्म करना चाहूँगी, बताइएगा।
हम्म
सिम के जो स्लॉट होते हैं वो चालू है मोबाइल के?
हाँ चालू है, वो खुली है। जैसे मोबाइल मो, मैं मैम जैसे देखिए मोबाइल को जैसे ओपन कर रहे हैं वहीं पे sim failed लिख रहा है, वो चालू नहीं हो रहा है।
नेटवर्क का जो मोड जी ठीक है। नेटवर्क का जो मोड है ऑटो मोड में रखा है?
हाँ वो छोटा सा मोबाइल में लगा हुआ है सिम।
ठीक है, एक बार सिम निकाल के दोबारा लगा के चेक किए क्या सर आपने मोबाइल में?
हम्म हम्म, ऐसे कर चुके हैं, दूसरा मोबाइल में एक्सचेंज भी किए हैं तब भी वही प्रॉब्लम आ रहा है।
जी आपको बताना चाहूँगी सिम में कुछ डिफ़ॉल्ट प्रॉब्लम होने की वजह से ना सर सिम कार्ड के नेटवर्क पूरे जा चुके हैं, जिसके नाम से सिम है उसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाइए airtel स्टोर, वहाँ जाके इस नंबर का न्यू सिम कार्ड निकाल लीजिए।
हम्म हम्म
चार घंटे में आपका सिम चालू हो जाएगा जी।
दूसरा सिम
और S M S star eight की सर्विस बंद रहेंगी चौबीस घंटे तक, ताकि कोई सिम का मिसयूज ना कर सके सिम चालू होने के बाद, ठीक है?
ठीक है, तो दूसरा सिम निकालना पड़ेगा यही नंबर से।
हाँ जी, दूसरा सिम ले लीजिएगा, उसके बाद इसमें रिचार्ज कराइएगा।
ठीक है।
और फोर्टी नाइन का रिचार्ज बंद हो गया है तो सेवेंटी नाइन का रिचार्ज कराइएगा, ठीक है?
फोर्टी नाइन का ही बंद है, देखिएगा रिचार्ज।
हाँ जी, रिचार्ज बंद हो गया है फोर्टी नाइन का।
ठीक है तो
ओके, airtel में कॉल करने के लिए धन्यवाद।
thank you.
आपको फीडबैक में रोज़ बेहतर बनाता है, ठीक है।